फैक्ट नंबर 1, क्या आप इस तानशाह के बारे में जानते हैं जिसने अपने राज्य में पूरे देश के लोगों का बिजली बिल माफ़ कर दिया? अगर आप जानते हैं तो कमेंट में ज़रूर बताइए, अगर नहीं जानते तो मैं आपको बताता हूँ। आमतौर पर तानशाहों को उनकी क्रूरता और बर्बरता के लिए जाना जाता है, लेकिन दुनिया में एक ऐसा तानशाह था जो खूंखार तो था, लेकिन इसके साथ ही उसने देश की जनता के लिए जो किया वो शायद ही किसी देश के शासक या प्रधानमंत्री या राष्ट्रपति ने किया हो। इस तानशाह के नाम है मुअम्मर गद्दाफी, जो लीबिया के पूर्व शासक था। गद्दाफी ने अपने राज्य में पूरे देश के लोगों का बिजली बिल माफ कर दिया। फिजिक्स की खोज किसने की थी, क्या आपको पता है? अगर नहीं पता है तो मैं आपको बताता हूँ। फिजिक्स साइंस की एक ब्रांच है जो मुख्य रूप से मैटर और एनर्जी का स्टडी करता है। लेकिन यह जानकर हैरानी हुई कि फिजिक्स को किसी एक भौतिक शास्त्र ने नहीं खोजा, बल्कि बहुत से महान फिजिक्स ने समय समय पर फिजिक्स के नए नए नियम दिए और इनकी मदद से पृथ्वी और ब्रह्मांड के रहस्य सुलझाए। इसका मतलब है कि फिजिक्स को किसी एक लोगों ने नहीं खोजा, बहुत से लोगों ने खोजा, जैसा कि Anaximander, Archimedes, Galileo Galilei, Isaac Newton, Michael Faraday, James Clerk Maxwell, Marie Curie, Max Planck, Albert Einstein, Erwin Schrödinger. शायद आपको अच्छी लगी हो। क्या आपको पता है कि अंतरिक्ष में जाने के 6 महीने बाद अंतरिक्ष यात्रियों का कद बढ़ जाता है? अगर नहीं पता है तो मैं आपको बताता हूँ और वो कैसे बढ़ता है। उनका कद उनकी वास्तविक ऊंचाई से 3% अधिक बढ़ जाता है। यह सब इसलिए होता है कि क्योंकि अंतरिक्ष में जाने के बाद उन पर पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण का कोई प्रभाव नहीं होता है। ऐसे लंबे समय तक नहीं रहता है। धरती पर यानी पृथ्वी पर आने के कुछ महीने बाद उनका कद पहले की तरह ही सामान्य हो जाता है। I hope आपको वीडियो अच्छी लगी हो। फैक्ट नंबर 4, अमूमन जब हम पानी उबालते हैं तो उसमें बहुत से बुलबुले बनते हैं, लेकिन अंतरिक्ष में ऐसा नहीं होता है। तो कैसा होता है मैं आपको बताता हूँ। वहाँ पानी गर्म करने पर एक बड़ा सा बुलबुला बनता है। इसकी वजह से यह बनता है बुलबुला अंतरिक्ष में। इसकी वजह भी गुरुत्वाकर्षण है। गुरुत्वाकर्षण की वजह से अंतरिक्ष में एक बुलबुला बनता है पानी उबालने पर। I hope आपको ये वीडियो पसंद आई हो। फैक्ट नंबर 5, कीटाणुओं पर 30 सालों तक हुए अध्ययन से पता चला कि धरती के मुकाबले अंतरिक्ष में कीटाणु अधिक तेजी से फैलते हैं। अंतरिक्ष में अधिक तेजी से फैलते हैं कीटाणु और अधिक खतरनाक भी होते हैं। I hope आपको ये वीडियो पसंद आई हो।